हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, इस चैनल पर ये जो पाँच साल के बच्चों के लिए हाफ़ बाजू स्वेटर को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाना शुरू किया हुआ है, आज इसका ये पार्ट नंबर चार है। आज की इस वीडियो में मैं आपको इसमें मुड्ढे की बुनाई करना और इस स्वेटर की सिलाई करना बताऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी एक साइड की मैंने ये आर्म होल बनाकर कंप्लीट कर ली है। इसमें मैंने जो फंदे लिए हैं यहाँ से लेकर और ये जो इसके हमने शोल्डर का जॉइंट किया है फोर्टी टू यानी बयालीस, एक फंदा ये जो हमारा बीच में जॉइंट आया यहाँ से हो गया और फिर ये जो बैक साइड का हो गया फोर्टी टू फंदे हमने इसमें लिए, यानी राउंड में हमने एटी फाइव फंदे से ये एक आर्म होल बना के तैयार कर ली है। अब हम दूसरी साइड की बनाएंगे, दोनों बिल्कुल सेम तरीके से बनेंगी, सिर्फ अंतर इतना आएगा जो हम फंदे उठाना शुरू करेंगे। एक बार में हमारा ये धागा, जैसे अब मैंने सीधी साइड है, ये इसकी फ्रंट वाली साइड है, यहाँ पर धागा बांध लिया है और यहाँ से हम फंदे उठाना शुरू करेंगे, क्योंकि जो फंदे उठाने वाली लाइन है वो नीचे की तरफ आनी चाहिए। जब आप इस साइड का बनाओगे तो धागा आपका यहाँ ये जो बैक पार्ट है इस साइड पर जॉइंट हो जाएगा। यहाँ से हम फंदे उठाना शुरू करेंगे तो फंदे उठाने वाली लाइन नीचे आ जाएगी। दोनों साइड में बस इतना अंतर आएगा, बाकी बुनाई बिल्कुल सेम होगी। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने अपनी ऊन को बांध लिया है और 10 नंबर से हमने इसका बॉर्डर बनाया है, 10 नंबर से गला बनाया है, 10 नंबर से ही मुड्डे की बुनाई करेंगे, बाकी सारी हमने 9 नंबर से बनाई है। तो इसी तरह से आप अपनी ऊन को जॉइंट कीजिएगा और यहाँ से अब हम फंदे उठाना शुरू करेंगे। तो देखिए इस तरह से एक हो गया, फिर फंदे से फंदा मिलाएंगे और हम फंदा उठा लेंगे दो, फिर इसके साथ बिल्कुल मिलाकर हम सिलाई को डालेंगे तीन, फिर से ऐसे ही पास में डालेंगे चार। तो ऐसे करते हुए यहाँ से लेकर और ये देखिए ये जो हमने इसके कंधे जोड़े हुए यहाँ तक बयालीस फंदे हमें उठा लेने हैं। एक फंदा ये जो बीच का जोड़ है यहाँ उठाएंगे और फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक हम बयालीस फंदे उठाएंगे। तो टोटल हमारे पास राउंड में फिर 85 फंदे हो जाएंगे। तो आप भी इसमें इसी तरह से फंदे से फंदा मिलाते हुए 85 फंदे उठा लीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने ये फंदे उठा लिए हैं बयालीस, एक फंदा इस शोल्डर के जॉइंट पर और बयालीस इधर, तो टोटल हमारे पास हो गए 85 फंदे। और बाई चांस अगर आप फंदे उठा रहे हो और आपके फंदे ज़्यादा हो जाते हैं तो आप बुनाई करते टाइम जहाँ पर ये लगे कि बिल्कुल ही पास में दो फंदे हैं, दो का एक करके उनको घटा दीजिए। और बाई चांस आपको लगे कि मेरे फंदे बयालीस नहीं हैं, चालीस रह गए हैं, तो आप बनाते टाइम कहीं पर भी एक फंदा बीच में से उठाकर नीचे से एक लूप और फिर बुन सकते हो। तो दोनों तरीके से हो जाएगा, ज़्यादा हो तो कम कर दीजिए और कम हो जाए तो फिर बुनते टाइम फंदा उठा लीजिए।
अब देखिए, फंदे उठाने के बाद उल्टी साइड से हमारी ये पहली सिलाई है। एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। ऐसे करके हम ये बॉर्डर बनाएंगे जैसे हमने नीचे बनाया हुआ है। एक सीधा, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, फिर धागा पीछे, एक सीधा। ऐसे करते हुए अब हम लास्ट तक सभी फंदों को बना लेंगे। एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, ऐसे करते हुए हमें इसकी बुनाई करनी है। तो मैं अब लास्ट तक इस सिलाई को बना लेती हूँ। तो ये देखिए, फंदे डालने के बाद उल्टी साइड से हमारी पहली सिलाई कंप्लीट हो गई, एक उल्टा और एक सीधा बनाते हुए। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और सीधी साइड पर। अब देखिए, जो फंदा इधर उल्टा बनाया वो इधर सीधा, जो इधर सीधा वो इधर उल्टा। तो ये जो पहला फंदा है इसे आप उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। ये वाला फंदा हमारा यहाँ लास्ट में उल्टा आया है, तो अब हम यहाँ पर इस फंदे को यहाँ सीधा बुन लेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। ये फंदा हमारा उल्टी साइड से सीधा है तो यहाँ उल्टा हो जाएगा। तो देखिए, एक सीधा एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा। ऐसे करते हुए अब हम इसकी दूसरी सिलाई को भी बना लेंगे। बस स्टार्टिंग में आपने ध्यान रखना है कि फंदा आपका कैसा है, उसके बाद बिल्कुल आपका एडजस्ट होता चला जाएगा। एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा। तो मैं इस दूसरी सिलाई को भी बना देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो सिलाइयाँ हमारे यहाँ बॉर्डर की कंप्लीट हो गई हैं। टोटल इसमें हमें नौ सिलाइयाँ बना के और दसवीं सिलाई सीधी साइड पर इन फंदों को बाइंड ऑफ करना है। तो दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। अब इसमें हमें सात सिलाइयाँ और बनानी हैं। तो अब ऐसे ही एक उल्टा एक सीधा करते हुए इसकी मैं ये सात सिलाइयाँ कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर हम सीधी साइड से इन फंदों को बाइंड ऑफ करेंगे जैसे कि हमने यहाँ पर किए हुए हैं, और फिर उसके बाद इस स्वेटर की हम सिलाई करेंगे। तो अब आप इसकी ये नौ सिलाइयाँ कंप्लीट कर लीजिए, मैं भी ऐसे ही कर लेती हूँ। फिर आपको इसकी सिलाई और यहाँ से बाइंड ऑफ करना बता दूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने ये नौ सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली हैं और अब हमारी ये दसवीं सिलाई है और सीधी साइड है। तो अब इन सभी फंदों को हम बाइंड ऑफ कर देंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ दो फंदे का एक करेंगे। देखिए इस तरह से इस फंदे को हम सिलाई के ऊपर ले आएंगे और नेक्स्ट वाले दो फंदे इसके साथ में लेंगे और तीन का यहाँ एक फंदा बना देंगे। अब इस फंदे को देखिए हमें इतना सा लूज रखना है, ज़्यादा टाइट नहीं होने देना है, इतना सा लूज रखना है और ज़्यादा भी बड़ा धागा नहीं होना चाहिए, या आप देख लीजिए इतना। अब इसके साथ में हम नेक्स्ट वाले दो फंदे लेंगे और तीन का एक फंदा बना देंगे। फिर इस फंदे को हम ऐसे लाएंगे, इतना सा रखेंगे, आप देख लीजिए जितना धागा आपको दिख रहा है।
अब ये दो फंदे हम साथ में लेंगे, फिर तीन का एक कर देंगे, फिर इसको सिलाई पर लाएंगे। मैं आपको तीसरी बार फिर से दिखा रही हूँ, इतना लूज फंदा रखिए, मतलब इतना नहीं करना है, इतना ज़्यादा टाइट भी नहीं करना, इतना रख लीजिएगा। और नेक्स्ट वाले दो फंदे इसके साथ में लेकर तीन का एक कर दीजिए। अब ऐसे करते हुए मैं इन सभी फंदों को बंद कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारे फंदे मैंने बाइंड ऑफ कर दिए हैं। ये जो हमारा लास्ट का फंदा है इसको लूज करके और इसके बीच में से अब मैंने इस ऊन को निकाल के यहाँ टाइट कर दिया है। तो ये देखिए मुड्ढे की बुनाई हमारी हो गई है। अब हमें इस स्वेटर की सिलाई करनी है। तो देखिए कुछ धागा तो हम लंबा सा इसमें से कट कर लेंगे और कुछ हमारा देखिए यहाँ पर होता है जो हम फंदे डालते हैं, तो थोड़ी सी सिलाई तो हम इधर से करेंगे ताकि यहाँ पर बिल्कुल लास्ट की नोट लग के ऐसा ना लगे कि यहाँ से फिनिशिंग ना हो। जब हम यहाँ से कुछ सिलाई करेंगे, कुछ यहाँ से करेंगे तो ये दोनों कोने पर फिनिशिंग आ जाएगी। अगर लास्ट में यहाँ पर एक गांठ बनती है तो भी यहाँ पर फिनिशिंग नहीं बनती है। तो थोड़ा सा लंबा करके इसको काट लेते हैं और इसको हम सुई में डाल लेते हैं। तो ये देखिए सुई में मैंने धागा डाल लिया है। अब हम यहाँ से पहले ये जितना धागा है इससे सील लेते हैं, फिर इस साइड से इस धागे को डाल के सीलना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम दोनों बॉर्डर के इस जोड़ को मिलाएंगे। देखिए ऐसे आपने मिलाना है इसको, इधर से आप सुई डालिए ऐसे, इधर के ये जब आपके ये कोने बिल्कुल अच्छे से मिल जाएंगे ना तभी इसमें यहाँ से फिनिशिंग आएगी। दो बार में, तीन बार में इसको बिल्कुल यहाँ पर टाइट कीजिए ताकि धुलते टाइम भी यहाँ से ये धागा ना कटने पाए। तो ये देखिए ये हमारे इसके जोड़ अच्छे से अटैच हो गए हैं। अब अगर आपसे ये पार्ट ऊपर नीचे खिंचता हो तो बीच में कोई भी सेफ्टी पिन या मार्कर लगा दीजिए ताकि ये पार्ट ऊपर नीचे ना खींचने पाए। नहीं तो हम ऐसे पकड़ेंगे और ये जो बॉर्डर है इसकी हम थोड़ी बारीक सिलाई कर लेंगे। जो हमने एक एक फंदा एडजस्टीज रखा है उसको हम ऐसे सिलाई में लेंगे, ज़्यादा मोटी सिलाई यहाँ बॉर्डर की नहीं करेंगे। ये देखिए ऐसे ऐसे लेंगे इस तरीके से। ऐसे करते हुए हम ये बॉर्डर की सिलाई करेंगे। तो ये देखिए बॉर्डर की सिलाई हो गई है। यहाँ पर हमारा बिल्कुल छोटा धागा बच गया है, दूसरी साइड से हमारी सिलाई कंप्लीट हो जाएगी। आपके पास जितना भी बड़ा धागा हो उसी तरह से सी लिए, लेकिन मैं थोड़ा बताती हूँ यहाँ से आगे कैसे करना है। जब बॉर्डर की सिलाई कंप्लीट हो जाए तब देखिए हम ऐसे सुई लेंगे और इसको ऐसे करके यहाँ निकाल देंगे।
अब देखिए ऐसे निकाल के जहाँ पर ये धागा निकला है इसकी ठीक बैक साइड पर हम ऐसे अपनी सुई को डालेंगे। एक एक फंदे में सिलाई होनी चाहिए। जहाँ धागा निकला हुआ है इसकी नेक्स्ट वाली साइड पर हम ऐसे अपनी सुई को निकाल देंगे। अब हम दूसरी साइड से सिलना शुरू कर देते हैं। यहाँ पर लाकर दोनों धागों की नोट लगा देंगे। अब यहाँ पर हमने काफ़ी बड़ा धागा रख लिया है, तो ये देख लीजिए। अब इनके जोड़ भी हम ऐसे ही मिलाएंगे ताकि यहाँ से ये ज़्यादा मोटी सिलाई ना हो। इधर ऐसे सुई डालेंगे और इन दोनों जोड़ को ऐसे मिलाएंगे। फिर यहीं से जहाँ हमारा धागा है ना वहीं से सुई डालेंगे और जहाँ से पहले निकाला ना वहीं से निकाल देंगे। तो ये दोनों कोने इसके बिल्कुल अच्छे से मैच हो जाएंगे। फिर से सुई को ऐसे डालेंगे और यहाँ पर हमारे ये दोनों कोने अटैच हो गए। अब इस बॉर्डर की सिलाई हम बिल्कुल ऐसे ही करेंगे जैसे नीचे वाले बॉर्डर की की है। ये देखिए ऐसे लेना है और इसको ऐसे सील देना है। बिल्कुल बारीक टाँके लगाइए, ज़्यादा मोटे नहीं। ज़्यादा मोटे लगाते हैं तो फिर बाद में जब ये खिंचता है ना तो वहाँ से वो खालीपन नज़र आता है, छेद से दिखने शुरू हो जाते हैं। इसलिए बारीक बारीक टाँके से सिलाई कीजिए ताकि छेद ना दिखे। ये देखिए ये दोनों जोड़ है ना, ये जो फंदे उठाने वाले, ये बिल्कुल अटैच होने चाहिए, कोई भी ऊपर नहीं खींचना चाहिए, तभी इसमें फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो ये देखिए यहाँ पर हो गया हमारा ये आर्म होल का बॉर्डर स्टिच हो गया। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो देखिए ऐसे पकड़ेंगे और अब हम देखिए इसकी सिलाई करेंगे इस तरीके से। यहाँ पर सुई डालेंगे, ऐसे करके ऐसे निकाल देंगे। ये देखिए ऐसे डाल देंगे। अब जहाँ पर धागा निकला है इसकी बैक साइड से सुई डालेंगे और इसके फ्रंट वाली साइड पर ऐसे निकाल देंगे। फिर से ऐसे ही करेंगे, यहाँ से सुई डालेंगे और जहाँ पर धागा निकला हुआ है उसके अगली साइड पर हम अपनी सुई को ऐसे निकाल देंगे। ऐसे करते हुए अब आप इसकी सिलाई कर दीजिए। जहाँ पर आपका धागा है वहाँ पर नोट लगा दीजिए। और ये देखिए, ये ध्यान रखिए, जब आप सिलाई कर रहे हो ना, इस धागे को ऐसे नहीं खींचना है, अपनी स्वेटर को आप ऐसे खींचिएगा। एक बार आप फिर से देख लीजिए, यहाँ पर हम सुई डालेंगे और इसकी अगली साइड पर हम ऐसे निकालेंगे। और देखिए, एक तो हम सिलते टाइम ऐसे खींचते हैं, ऐसे नहीं खींचना, इसको पीछे की तरफ खींचते जाइए ताकि ये बिल्कुल इसकी सीधी सीधी सिलाई बहुत अच्छी हो जाए। तो आप ऐसे ही इसको सीलते जाइए और ऐसे करते जाइए और यहाँ तक आप इसकी सिलाई कंप्लीट कीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सिलाई इसकी कंप्लीट हो गई है दोनों तरफ से, आप सब देख सकते हो बहुत अच्छी फिनिशिंग आई है। और पाँच साल के बच्चों के लिए बहुत ही प्यारी सी हाफ बाजू स्वेटर बनके तैयार हो गई है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसके बाकी के पार्ट आपने अभी तक चैनल पर नहीं देखे हैं तो बाकी के तीन पार्ट और देख लीजिए, क्योंकि ये पार्ट चार है। तो चार पार्ट में इस स्वेटर को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाया हुआ है। सभी पार्ट देखिए और अपने बच्चे के लिए ये प्यारा सा स्वेटर बना लीजिए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.